आपका पहला सवाल है, केस राज्ये ने बसों में महिलाओं को मुफ्त यात्रा प्रदान करने के उद्देश्य से महा लक्ष्मी योजना लागू की है? आपके ओप्षन है, A. तेलंगाना, B. उत्तर प्रदेश, C. मध्यप्रदेश आपका सही जवाब होगा, A. तेलंगाना, आपका अगला सवाल है, लाल दोहो माने किस राज्य केंदर शासित प्रदेश के मुख्यमंत्री के रूप में शपतली? आपके ओप्षन है, A. राजस्थान, B. मध्यप्रदेश, C. मिजोरम आपका सही जवाब होगा, C. मिजोरम आपका अगला सवाल है, बन्नी घास का मैदान, जो समाचारों में देखा गया था, किस राज्य केंदर शासित प्रदेश में स्थित है? आपके ओप्षन है, A. उत्तर प्रदेश, B. गुजरात, C. मध्यप्रदेश आपका सही जवाब होगा, B. गुजरात, आपका अगला सवाल है, हाल ही में किसे अजन्ता एलोरा फिल्म फेस्टिवल में पद्मपानी लाइफटाइम अचीवमेंट अवार्ड मिलेगा? आपके ओप्षन है, A. जावे दक्तर, B. सलमान खान, C. अमिताब बच्चन आपका सही जवाब होगा, A. जावेद अख्तर, आपका अगला सवाल है, भारतिय रिजर्व बैंक, RBI, ने स्वास्थ्य देखभाल और शिक्षा के लिए UPI भुगतान सीमा एक लाख रुप्ये से बढ़ा कर कितनी कर दी है? आपके ओप्षन है, A. तीन लाख रुपे, B. पांच लाख रुपे, C. साथ लाख रुपे आपका सही जवाब होगा, B. फाइव लाख रुपे आपका अगला सवाल है, खबरों में नजर आए, शेरिंग ताशी के स्पेशे से जुड़े हैं? आपके ओप्षन है, A. गायक, B. लेखक, C. शिक्षक आपका सही जवाब होगा, B. लेखक आपका अगला सवाल है, हाल ही में किस IIT ने पानी से आसनिक और धातू आयनों को हटाने के लिए अमरित तकनीक विक्सित की है? आपके ओप्षन है, A. आएएएटी मद्रास, B. आएएएटी दिल्ली, C. आएएएटी जैपुर आपका सही जवाब होगा, A. आएएएटी मद्रास, आपका अगला सवाल है, हाल ही में IIMF अर्थव्यवस्था में सुधार के लिए किस देश को 337 मिलियन डॉलर प्रदान करेगा? आपके ओप्षन है, A. पाकिस्तान, B. श्रीलंका, C. फलिस्तीन आपका सही जवाब होगा, B. श्रीलंका, आपका अगला सवाल है, हाल ही में सयुक्त राष्ट्र ने कहां दस वर्षो बाद शान्ती मिशन को आधिकारिक तौर पर समाप्त कर दिया है? आपके ओप्षन है, A. सीरिया, B. कुवेट, C. माली आपका सही जवाब होगा, C. माली आपका अगला सवाल है, भारतिय मूल की छात्रा जिन्होंने हाल ही में Miss India USA 2023 खिताब अपने नाम किया है, आपके ओप्षन है, A. इश्शिता पाई, B. रिजुल मैनी, C. ग्रीशमा भथ आपका सही जवाब होगा, B. रिजुल मैनी अपका सही